IMF ने कहा है कि कच्चे तेल की बढ़ी हुई कीमतें और यूक्रेन युद्ध भारतीय अर्थव्यवस्था की ग्रोथ पर भारी पड़ सकते हैं। IMF का मानना है कि इन वजहों से भारत में चालू खाते का घाटा बढ़ेगा और महंगाई की आग और भड़केगी। IMF ने भारत को ब्याज दरें बढ़ाने की सलाह दी है। उन्होंने कहा है कि मॉनेटरी टाइटनिंग करनी चाहिए। IMF का कहना है कि भारत में महंगाई सहनीय स्तर के पार निकल गई है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने भारत में 2022-23 के GDP अनुमान को घटाकर आठ दशमलव दो फीसद कर दिया है और अगले वित्त वर्ष के लिए अनुमान को घटाकर छह दशमलव नौ फीसद कर दिया है। IMF का मानना है कि बाईस तेईस के दौरान भारत में औसत महंगाई छह दशमलव एक फीसद पर रहेगी। सर, आज जो IMF ने कहा है, क्या ये परोक्ष रूप से भारत में पेट्रोल डीजल पर जो टैक्स स्ट्रक्चर है उसकी तरफ कुछ इशारा है?
हाँ, IMF ने बहुत सारी महत्वपूर्ण बातें कही और IMF लगातार हर तिमाही में भारत की अर्थव्यवस्था और दुनिया की अर्थव्यवस्थाओं पर अपनी टिप्पणी करता है, जिसे हम आपको बार बार बताते रहे हैं। हैं भारत के विकास दर को और ग्रोथ को लेकर जो IMF के आकलन है वो आपके सामने है। पर सबसे महत्वपूर्ण बात जो IMF ने अपनी रिपोर्ट में या अपने आकलन में कही है वो ये कहा है कि भारत के जो निम्न आय वर्ग के लोग हैं उन्हें खाद्य महंगाई और तेल की महंगाई, ईंधन की महंगाई से बचाना ज़रूरी है और अगर ऐसा नहीं हुआ तो भारतीय अर्थव्यवस्था की रिकवरी की संभावनाएं और ज़्यादा धूमिल हो जाएंगी। परोक्ष रूप से IMF कहने की कोशिश कर रहा है कि भारत की टैक्स नीतियां ऐसी हैं जो भारत में आ, में तेल को, खासतौर पर ईंधन को महंगा कर रही हैं और इसके लिए भारत की सरकार को कुछ ऐसे उपाय करने पड़ेंगे जिससे कि भारत में अब तेल की कीमतें या पेट्रोल डीजल की कीमतें और ज़्यादा ना बढ़ें, बल्कि इनमें कमी की जाए। और ये समझना इसके पीछे किस कोई आ, बहुत बड़ा विज्ञान नहीं है कि भारत की महंगाई को सबसे ज़्यादा ताकत पेट्रोल डीजल की कीमतों में बढ़ोतरी से मिल रही है और ये बात IMF से पहले रिजर्व बैंक भी स्वीकार कर चुका है, सरकार भी इस बात को स्वीकार कर रही है।
मिलती है
तो भारत की आर्थिक समस्याओं का या भारत की मौजूदा आर्थिक समस्याओं का पूरा का पूरा दारोमदार अब पेट्रोल डीजल की कीमतों पर आकर खड़ा हो गया, जहां से महंगाई निकल रही है।
पेट्रोल डीजल की।
पर IMF ने फूड inflation की तरफ भी इशारा किया है, खाद्य महंगाई की तरफ भी इशारा किया है। खासतौर से उसने राइजिंग फूड कॉस्ट्स की बात कही है, क्योंकि भारत की आबादी में गरीबी और कुपोषण की समस्या गहरी है। और ये दो चीज़ें ऐसी हैं जो सरकार को चौतरफा अब ये बता रही हैं कि भारतीय अर्थव्यवस्था में कुछ में चीज़ें वैसी नहीं हो पा रही हैं जैसी जिस जिस बात की उम्मीद की गई थी कोविड से रिकवरी के दौरान।